Prabhat Jha Delhi के प्रभारी चुनाव के, देखिए उनका क्या कहना है।
BJP की हार पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली BJP के प्रभारी Prabhat Jha साहब। प्रभात जी, इतनी हार सोची थी आपने?
नहीं, ऐसी हार तो नहीं सोची थी, जीत की ही सोची थी, लेकिन हम दिल्ली के मूड को समझने में असफल रहे हैं और इसलिए हम नीचे से ऊपर तक का विचार करेंगे कि आखिर हार हमारी किन किन कारणों से हुई, वे कौन से कारण थे, उस पर विचार करेंगे। लेकिन राजनीतिक जीवन में हार जीत सदैव लगी रहती है।
किरण बेदी एक फैक्टर मानते हैं? लोग सवाल उठे थे पार्टी के भीतर भी कि किरण बेदी को ला करके पार्टी का नुकसान हुआ, उनको नहीं लाना चाहिए था। मनोज तिवारी ने तो यहाँ तक कहा था कि हमको थानेदार नहीं, हमको नेता चाहिए।
देखिए, नेतृत्व का विश्वास कार्यकर्ता पर होता है और कार्यकर्ताओं का विश्वास नेतृत्व पर होता है। नेतृत्व का जो निर्णय हो उसे मानना कार्यकर्ता का कमिटमेंट धर्म होता है, ये कमिटेड धर्म होता है। इसलिए इन बातों पर तो कोई विचार नहीं, ये विचार तब होगा जब हम हार के कारणों पर जाएंगे। अभी तो हम दिल्ली के मूड को समझने में असफल रहे, यह कहने में कोई संकोच नहीं।
क्या कारण, एक कारण आपको क्या लगता है सबसे पहले आपके दिमाग में आता होगा कि ये कारण रहा हमारे?
निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं हम, मैं कहता रहा हूं, जनता के मूड को समझने, इस तरह हारना यह समझ में नहीं आता है। हाँ, हम समझ रहे थे कि 35-36 सीटें तो आ सकती थी, लेकिन नहीं आई। इसमें कहीं ना कहीं जनता के मूड को समझने में हम सब असफल रहे हैं और हम इस असफलता को स्वीकार करते हैं और केजरीवाल जी को बधाई देते हैं।
कोऑर्डिनेशन की कमी थी या कैंपेन ठीक तरह से नहीं चला, क्या वजह है?
देखिए, ये तो अब अशोक जी बैठकर ही बात होगी। अभी रिजल्ट आ गया है लगभग, और उस पर से हम देखेंगे कि क्या आ रहा है, क्या क्यों ऐसा हुआ। एक कारण नहीं हो सकते हैं, अनेकानेक कारण हो सकते हैं। उन कारणों पर विचार करेंगे। राजनीतिक दल हैं हम, हम हर हाल में सब पर, सब, सब चीजों पर विचार करेंगे। लेकिन अभी तो यही है कि दिल्ली के मूड को आपने समझा था, भाजपा ने नहीं समझा, हम नहीं समझ पाए, ऐसा लगता है।
शत्रुघ्न सिन्हा ने भी कहा कि हर्षवर्धन को लाते तो फायदा होता, कई दिन पहले ही उन्होंने बोल दिया था। तो आपको लगता है कहीं ये भी कई फैक्टर्स हैं कि अगर पार्टी के भीतर का नेता आता, प्रोजेक्ट किया जाता तो उसका फायदा कार्यकर्ता जुड़ पाते ठीक से?
देखिए, जिस दिन किरण बेदी आई थी उस दिन सारे चैनल्स ने क्या कहे थे, ये मास्टर स्ट्रोक है। सवाल क्या होता है कि अभी एकदम ये बातें नहीं की जा सकती, इस पर हमको बैठकर दल जब बैठेगा, क्योंकि सामूहिक जिम्मेदारी होती है, किसी व्यक्ति विशेष की जिम्मेदारी नहीं होती है।
मास्टर स्ट्रोक उल्टा पड़ गया या मास्टर स्ट्रोक था ही नहीं, आपका क्या कहना है?
देखिए, अब ये फिर पता लगेगा ना अशोक जी, आज की तारीख में एक मिनट के अंदर मैं कुछ कह दूं, हार के अनेक कारण हो सकते हैं, लेकिन हम सब मिलकर इस पर विश्लेषण करेंगे। यह तय है कि दिल्ली के मूड को bhartiya janata party समझ नहीं पाई।
क्या मोदी की लहर रुक गई है?
किसने कह दिया महाराष्ट्र में नहीं रुकी?
हरियाणा में नहीं रुकी, झारखंड
लेकिन Delhi में तो रोक दी, केजरीवाल ने रोक दी।
अब यहां रुकिए, देखते हैं। लेकिन यहां पर भी क्या ये आप मानकर नहीं चलते, पार्टी लड़ती है। नरेंद्र मोदी जी का इससे क्या संपर्क आता है? हाँ, नेता के नाते आप आरोप लगा सकते हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी जी कोई चुनावी मैदान में चार सभाएं ली उन्होंने, लेकिन यह तो नहीं कह सकते कि उनके वर्सेस केजरीवाल था। हाँ, हम जनता के मूड को समझने में असमर्थ रहे हैं।
ये जीत मोदी की, हार पार्टी की,
सवाल नहीं, ये पार्टी की हार है और पार्टी अपने हार पर विश्लेषण करेगी।
तो जीत किसकी होती है?
जीत तो आपने देखा है, देश के पूरे लोगों के साथ खड़े होकर जिस जीत की अगुवाई नरेंद्र मोदी जी ने की है, उसको इतने Delhi की हार पर आप नरेंद्र मोदी जी को दांव पे लगा देंगे, ये संभव नहीं है।
रेफरेंडम है सेंट्रल गवर्नमेंट पे, मोदी सरकार पर। यह कहा जाता है नरेंद्र मोदी के बड़े बड़े ऐड दिए गए चुनाव से एक दिन पहले कि मोदी सरकार के आठ महीनों का काम काज पे वोट दीजिए, रेफरेंडम माना जाएगा ये?
नहीं, कैसे देखिए।